Knee arthritis या घुटने के arthritis में PRP एक बहुत ही इफ़ेक्टिव प्रोसीजर है। PRP मतलब platelet rich plasma. इसमें हम पेशेंट का ब्लड लेके ही उससे कुछ प्रोडक्ट्स निकालते हैं और पेशेंट के नी में इंजेक्ट करते हैं। PRP के इंजेक्शन से कार्टिलेज नेचुरली रीजनरेट होना शुरू होता है, जिससे कि पेशेंट का दर्द पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है। PRP का इंजेक्शन तभी यूज़फुल है अगर ये हम Knee arthritis की अर्ली स्टेजेस या मेडिकली कहें तो अप टू ग्रेड थ्री arthritis में दें। जिन लोगों में बहुत सीवियर Knee arthritis या ग्रेड फोर arthritis होता है, उसमें इस इंजेक्शन की यूज़फुलनेस कम है, उन पेशेंट्स को knee replacement से ही फ़ायदा होता है। लेकिन PRP एक अच्छा तरीका है जिससे कि हम पेशेंट का knee replacement दो तीन साल के लिए टाल सकते हैं। PRP INJECTIONS को हम तीन से छः महीने बाद रिपीट भी कर सकते हैं और अगर पेशेंट्स इसके साथ में अच्छे से एक्सरसाइज करें और वेट कम कर लें तो knee replacement की ज़रूरत को पूरी तरह से टाला भी जा सकता है। 90% लोगों में PRP INJECTIONS बहुत इफ़ेक्टिव रहता है, उनका पेन पूरी तरह तक या फिर काफ़ी हद तक कम हो जाता है। ऐसा भी देखा गया है कि कुछ पेशेंट्स जिनमें कि PRP injection बहुत हेल्पफुल नहीं रहा, उन्होंने साथ में इसके एक्सरसाइजेज, वेट रिडक्शन और प्लस कुछ medicines ली, उन लोगों में भी knee replacement को हम टाल पाए हैं। मेरे ज़्यादातर पेशेंट्स PRP injection के बाद संतुष्ट हैं। वो लोग अच्छे से ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल फॉलो करने की वजह से knee replacement को भी अवॉइड कर पाए हैं। मैं अपने सारे पेशेंट्स को कहता हूँ कि before going for knee replacement उनको PRP injection और साथ में सुपरवाइज्ड फिजियोथेरेपी ट्राई करनी चाहिए। काफ़ी पेशेंट्स इससे knee replacement को काफ़ी साल तक टाल भी पाए हैं। PRP का इंजेक्शन एक सेफ़ तरीका है। इसमें क्योंकि हम पेशेंट के ब्लड से ही प्रोडक्ट लेके पेशेंट में इंजेक्ट करते हैं तो किसी तरह का इन्फेक्शन होने का प्रोसेस या इम्यूनोजेनिक प्रोसेस होने के चांसेस बहुत कम है। इस इंजेक्शन को OPD में पाँच से सात मिनट में दिया जा सकता है। पेशेंट इसके बाद चल के तुरंत ही अपने घर जा सकता है। इसमें कोई भी हॉस्पिटलाइजेशन की या किसी तरह के ओटी असिस्टेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती। होपफुली ये वीडियो आपको उपयोगी रहेगा।